आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
RNA is not genetic material in पूछा गया है इन चारों में से किसमें आरएनए जो है वो जेनेटिक मटेरियल नहीं है। तो हम लोगों को पता है कि जेनेटिक मटेरियल वो सारे मटेरियल होते हैं जहाँ पे कैरेक्टर्स या फिर जीन्स जो हैं वो कैरी होते हैं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स, और इन्हीं को क्या कहा जाता है, जेनेटिक मटेरियल। और एनिमल वर्ल्ड या फिर प्लांट वर्ल्ड में अगर देखें तो two type of genetic material present रहते हैं, एक है आरएनए और दूसरा है डीएनए। डीएनए जो है ये बहुत ज़्यादा वास्ट है और आरएनए जो है ये सिंपल ऑर्गेनिजम्स में पाए जाते हैं। तो यहाँ पूछा गया है कि आरएनए जो जेनेटिक मटेरियल है वो किन में नहीं पाए जाते हैं। पहला है टोबैको मोज़ेक वायरस। तो टोबैको मोज़ेक वायरस और वायरसेस में ज़्यादातर पाए जाते हैं सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, यानी ऐसा आरएनए जहाँ पे एक ही स्ट्रैंड प्रेजेंट रहता है, और यही चीज़ टोबैको मोज़ेक वायरस में पाए जाते हैं और मैक्सिमम वायरसेस में आरएनए ही पाए जाते हैं। और ये जो टोबैको मोज़ेक वायरस है ये क्या करता है, ये सोलानेसी फैमिली का है और ये क्या करता है, ये प्लांट्स में जैसे पोटैटो और टोबैको में ये क्या करता है, ऐसे ब्लैक पैचेस सब्सटेंस बनाते हैं लीफ में, जिससे पता लगता है कि यहाँ पे वायरस जो है वो टेक प्लेस किया है। नेक्स्ट है क्यू बी बैक्टीरियोफाज, जो कि फिर से एक वायरस है और वायरस होने का मतलब ये भी क्या है, पॉजिटिव स्ट्रैंड आरएनए है। और ये एक ऐसे वायरस है जो कि इन्फेक्ट करते हैं बैक्टीरिया को, जैसे कि ई कोलाई को। नेक्स्ट है बैक्टीरिया। बैक्टीरियाज जो हैं ये होते हैं डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, क्योंकि बैक्टीरियाज जो होते हैं ये वायरसेस से बड़े होते हैं और इसी वजह से ये कैरी करते हैं डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। इसी वजह से हमारे बॉडी में भी ये लोग बहुत जल्दी से क्या कर लेते हैं, एकस्टम्ड हो जाते हैं या फिर ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, क्योंकि इनका जेनेटिक मटेरियल और हमारा सेम होता है। और बैक्टीरिया के साथ साथ प्लास्मिड डीएनए जो होते हैं उनमें भी क्या पाया जाता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, और इसी वजह से बैक्टीरिया और प्लास्मिड को यूज़ किया जाता है एज एक्सपेरिमेंटल मेथड्स, और इसी वजह से एंटीबायोटिक्स भी बनाया जाता है बैक्टीरिया का यूज़ करते हुए। इसी वजह से जो करेक्ट ऑप्शन होगा जहाँ पे आरएनए जेनेटिक मटेरियल नहीं है वो हो जाएगा बैक्टीरिया, जो कि लास्ट ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।